आप सभी लोग देख रहे होंगे कि जो हमारा पड़ोसी है ना श्रीलंका, एक काफ़ी भयानक स्थिति से गुजर रहा है, आर्थिक संकट से गुजर रहा है। और आप देखेंगे जो नए प्रधानमंत्री बने थे, पहले आपने देखा होगा mahinda rajapaksa प्रधानमंत्री थे श्रीलंका के, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया था अपना, और उसके बाद रानिल विक्रमसिंघे ए प्रधानमंत्री बनाए गए थे। लेकिन आप देखिए कि यहाँ की स्थिति इनसे भी नहीं संभली और इन्हें भी इस्तीफा देना पड़ा। और अब ऐसा भी माना जा रहा है कि जो यहाँ के राष्ट्रपति हैं gotabaya rajapaksa, ये भी अपना इस्तीफा देने वाले हैं। वैसे आपको बता दूं कि श्रीलंका की जो आर्थिक स्थिति बनी हुई है, जो संकट बना हुआ है, इसके लिए कई कारण जिम्मेदार हैं। लेकिन यहाँ की जनता को सबसे ज़्यादा जिस कारण ने प्रभावित किया है वो है राजपक्षे परिवार। और इस आर्थिक संकट के लिए वो लोग इस परिवार को जिम्मेदार मान रहे हैं। आप देखिए सोने की श्रीलंका कहा जाता था और आज आप देखिए कि खाने के लाले पड़े हुए हैं, लोग रोड पर उतरे हुए हैं, आंदोलन कर रहे हैं। तो आज हम लोग राजपक्षे परिवार के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। और ऐसा माना जाता है कि यहाँ की राजनीति में राजपक्षे परिवार का एक बड़ा हिस्सा है, आप सोचिए पदों पर यही लोग थे। और मुझे तो लगता है कि एक ही समय में किसी, किसी राष्ट्र में आप देखिए एक भाई प्रधानमंत्री है और एक भाई राष्ट्रपति है, और आप देखिए वहाँ अगर इस तरह का संकट आता है तो स्वाभाविक सी बात है कि दोनों को जिम्मेदार माना जाएगा, उस परिवार को जिम्मेदार माना जाएगा। एक बार पहले आप लोग श्रीलंका को देख लीजिए, उसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं। देखिए हमारी प्यारी पृथ्वी है, इसमें आप देख रहे हैं एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है और हमारा पड़ोसी है श्रीलंका। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा श्रीलंका, और दक्षिण एशिया में ही आप लोगों को देखने को मिलेगा। और याद रखिए हिंद महासागर में ये उत्तरी भाग में स्थित द्वीपीय देश है ये। और इसकी अगर राजधानी की बात करें तो आप देखेंगे श्री जयवर्धनेपुरा कुट्टी इसकी विधायी राजधानी है, कोलंबो इसकी कार्यकारी और न्यायिक राजधानी है। और जो आप लोग पाक जलडमरू देखते हैं ना, और जो आप मन्नार की खाड़ी देखते हैं ना, ये भारत श्रीलंका के बीच ही आपको देखने को मिलेगी। और अगर हम लोग इसकी आज़ादी की बात करें श्रीलंका की, तो 4 फरवरी 1948 को ये आज़ाद हुआ था और हम लोग 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुए थे। और इसे गणराज्य बनाया गया था 22 मई 1972 में, ये भी आप लोग याद रखिएगा।
और यहाँ आप लोग देख सकते हैं, ये आप देखिए श्रीलंका, पाक जल संधि आपको दिखाई दे रहा होगा, ये हिंद महासागर दिखाई दे रहा होगा, ये हमारा प्यारा भारत है। आप देखिए श्रीलंका में सरकार में राजपक्षे परिवार के पाँच लोग शामिल थे। क्या थे? शामिल थे। इसमें आप देखेंगे कि सबसे पहले राष्ट्रपति gotabaya rajapaksa और प्रधानमंत्री के रूप में mahinda rajapaksa, वित्त मंत्री के रूप में बासिल राजपक्षे और सिंचाई मंत्री chamal rajapaksa और खेल मंत्री नामल राजपक्षे। यानी कि जो मुख्य विभाग थे आप देखिए कि इन्हीं के पास थे, इन्हीं लोगों के पास थे। इनके साथ सब, सबसे पास सरकार के सबसे शक्तिशाली पद थे और ये जो चाहते थे श्रीलंका में वही होता था। और इनमें से गोटबाया को छोड़कर बाकी सबने इस्तीफा दे दिया था और बस gotabaya rajapaksa ही थे जो सरकार में अभी तक टिके हुए थे। और राजपक्षे परिवार का यह आरोप पर यह आरोप है कि उन्होंने पाँच दशमलव इकतीस अरब डॉलर यानी बयालीस हजार करोड़ रुपए अवैध तरीके से देश के बाहर अपने खातों में डलवाए हैं। और हो भी क्यों ना, आखिर राजपक्षे परिवार के पास श्रीलंका के नेशनल बजट के सत्तर परसेंट पर सीधा इनकी पकड़ है और इनके हाथों में वहां की तिजोरी की चाबी हुआ करती थी। इन सब में हाथ था mahinda rajapaksa के करीबी अजीत निर्वाण कबराल का, जो सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका के गवर्नर थे। और इनमें आप लोग पांच में देखेंगे तो सबसे पहले आप लोग देखिए महिंद्रा, mahinda rajapaksa का। और ऐसा माना जाता है कि और इनके पिताजी भी आप देखिए राजनीति से जुड़े रहे हैं, mahinda rajapaksa के या gotabaya rajapaksa के, दोनों भाई ही हैं। और mahinda rajapaksa की बात करें तो आपकी स्क्रीन पर इनकी पिक्चर भी दिखाई दे रही होगी। एक कौन है? mahinda rajapaksa. और आप देखेंगे कि इनके बारे में बात करें तो कुछ महीने पहले mahinda rajapaksa श्रीलंका के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। ये राजपक्षे समूह के मुखिया भी थे और इनकी उम्र लगभग आप देखेंगे छिहत्तर साल हो गई है। देश में बढ़ते विरोध को देखकर इन्होंने दस मई को प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा भी दे दिया था। और इससे पहले दो हज़ार चार में वह प्रधानमंत्री थे। उसके बाद आप देखेंगे दो हज़ार पाँच से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक देश के राष्ट्रपति रहे हैं। और mahinda rajapaksa के भाई gotabaya rajapaksa ने तमिलों के आंदोलन को कुचलने का आदेश दिया था। और महिंदा के शासनकाल में श्रीलंका और चीन की करीबी बढ़ी और उसमें चीन ने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए सात अरब डॉलर का लोन दिया। और हुआ यह है कि ज़्यादातर परियोजनाएं धरातल पर नहीं दिखी और उनके नाम पर महिंद्रा और आप देखेंगे राजपक्षे के करीबियों ने बस अपनी जेबें भरी। और श्रीलंका से आप देखिए कर्ज लेने का मतलब है किससे? चाइना से श्रीलंका का कर्ज लेने का मतलब है कि एक समय आप देखिए कि हमारे यहाँ के किसान सेठों से बानियों से कर्ज लेते थे, जो आप देखते कि बिचौलिए हुआ करते थे, एक तरह से सेठ हुआ करते थे, और वो क्या करते थे कि उन्हें ब्याज, मतलब आप सोचिए कि पैसा उपलब्ध करवा देते थे, लेकिन इतना हाई ब्याज लिया जाता था, इतना उच्च ब्याज लिया जाता था कि वो किसान उनके जाल में फंस जाता था। बाद में आप देखिए उन्हें अपने घर के गहने, महिलाओं के गहने किसानों को बेचने पड़ते थे या अपनी ज़मीन बेचने पड़ जाती थी। और यही हाल हो रहा है अफ्रीका महाद्वीप में। जाइए आप लोग, चीन के आप देखिए जो जंजाल है कर्ज का, उसमें इस तरह से फंस चुके हैं कि आप देखिए उन्हें अपने जो एयरपोर्ट हैं वो देने पड़ रहे हैं चाइना को। हमारे पड़ोसी पाकिस्तान को देख लीजिए, जो ऋण है उसका ब्याज चुकाने के लिए भी चाइना पर चाइना पर ही निर्भर है। कौन? पाकिस्तान हमारा। एक बार देखना चाहें तो देख लीजिए, ये आप देखिए पाकिस्तान है, और आप देखेंगे कि हमारा गुजरात हो, राजस्थान हो, पंजाब हो, जम्मू कश्मीर हो, लद्दाख हो, पांच राज्यों की सीमा लगती है पाकिस्तान से भी, और चाइना से भी पांच की लगती है, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, देहरा, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। तो यही है चाइना। और चाइना आप समझ सकते हैं कि कितना मतलबी दोस्त है। ये आप देखेंगे आपकी स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहे हैं, ये हैं gotabaya rajapaksa. और इनके बारे में अगर हम लोग बात करें तो ये राष्ट्रपति हैं अभी अभी अब आगे क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। gotabaya rajapaksa mahinda rajapaksa के छोटे भाई हैं और उन्होंने सेना में भी काम किया है और 2019 में वह देश के राष्ट्रपति बने थे। इससे पहले वह रक्षा मंत्रालय में सेक्रेटरी समेत कई अहम पद भी संभाल चुके हैं। और mahinda rajapaksa के राष्ट्रपति रहने के दौरान यह डिफेंस सेक्रेटरी भी हुआ करते थे। और उसी समय समय तमिल अलगाववादी यानी कि लिट्टे ने विद्रोह कर दिया था और जिसे इन्होंने बुरी तरह से कुचल दिया था। टैक्स में कटौती, खेती में केमिकल फर्टिलाइजर के इस्तेमाल पर बैन जैसी नीतियों नीतियां गोटबाया के शासनकाल की ही देन है और जिसे लोग लेकर लोग यह मानते हैं कि उनकी नीतियों की वजह से ही वर्तमान संकट उत्पन्न हुआ है। तो ये आप देखेंगे राष्ट्रपति साहब हो गए। फिर आप देखेंगे बासिल राज राजपक्षे, एक कौन है ये आप लोग स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये बासिल राजपक्षे हैं। और mahinda rajapaksa के शासनकाल में बासिल राजपक्षे फाइनेंस मिनिस्टर थे और उन्होंने महिंद्रा की सरकार में महिंदा की सरकार में सरकारी ठेकों में खूब भ्रष्टाचार किया और इसी वजह से श्रीलंका में सरकारी ठेकों में कथित कमीशन लेने की वजह से उन्हें मिस्टर टेन परसेंट कहा जाता है। और बासिल पर सरकारी खजाने में लाखों डॉलर की हेराफेरी के आरोप भी लगे थे, लेकिन कभी सिद्ध नहीं हो पाए क्योंकि गोटबाया राष्ट्रपति बनते ही सबसे पहले बासिल के सभी केस खत्म करवा दिए थे इन्होंने। हमारे देश में अभी आप देखते हैं जिनकी सरकार आती है वो माला माल हो जाते हैं और उनके केस भी खत्म हो जाते हैं। तो ये बासिल हैं।
ये आप देखें chamal rajapaksa, ये क्या थे आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। chamal rajapaksa की उम्र अभी आप देखेंगे कि उन्नत उन्यासी साल है। कितनी? उन्यासी साल है। और आप देखेंगे कि वह mahinda rajapaksa के बड़े भाई हैं और श्रीलंका सरकार में शिपिंग एंड एविएशन मिनिस्टर रह चुके हैं। अब तक वह सिंचाई विभाग संभाल रहे थे। और चामल दुनिया की पहली महिला प्रधानमंत्री श्री माओ भंडार नायके के बॉडीगार्ड भी रह चुके हैं। और आप सभी जानते हैं कि पहली प्रधानमंत्री की बात होती है तो श्रीलंका की थी, इनका नाम था श्री माओ माओ भंडार नायके, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। फिर आता है नामल राजपक्षे, पांचवें सदस्य हैं ये, ये आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। इनका क्या नाम है? नामल राजपक्षे। नामल राजपक्षे 35 साल के हैं और आप देखेंगे वह महिंद्रा mahinda rajapaksa के बड़े बेटे हैं। और नामल मात्र 24 साल की उम्र में आप देखेंगे 2010 में वहाँ के सांसद बन गए थे। हमारे यहाँ तो आप देखते हैं कि अगर आपकी उम्र 25 साल है तभी आप लोग सांसद बन सकते हैं। मिनिमम आप देखिए कम से कम 25 साल जरूर होने चाहिए। श्रीलंका सरकार में वह खेल युवा युवा मंत्रालय संभाल रहे थे और नामल पर आरोप है कि वह मनी लॉन्ड्रिंग केस में शामिल हैं। तो ये कहानी है आप देखिए किसकी, राजपक्षे परिवार की। और इन्हीं को लेकर आप देखिए कि वहाँ के लोगों में गुस्सा है और लोग आप देखिए इसी पार भी इसी परिवार को टारगेट भी कर रहे हैं। आप लोग भी बताइए आप लोग कौन-कौन से कारण हैं श्रीलंका की बर्बादी कह लीजिए या आर्थिक संकट कह लीजिए, इनके कौन-कौन से कारण शामिल हैं इनमें।